पार्ट थर्ड की शुरुआत में हम सबसे पहले योशिकी और रिशा को ही देखते हैं। यहाँ पर योशिकी उसके गले पर बड़े ध्यान से देख रहा था और कहता है कि क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ। यहाँ पर रिशा काफ़ी ज़्यादा डरी हुई होती है और योशिकी वहाँ से कहता है कि ऐसे ऑफ गार्ड मत हुआ करो, मैंने खुद को होल्ड बैक नहीं कर पाया तो मैं सच में तुम्हें किस कर लूँगा। इसके बाद जब योशिकी बाहर निकलता है तो उसे बाहर हिरोतो मिलता है। यहाँ पर वो हिरोतो से कहता है कि ये रिशा को किस कर कर आया है। यहाँ पर हिरोतो कहता है कि सच में क्या? तभी योशिकी कहता है कि हाँ। यहीं पर हमें थोड़े आगे का फ्लैशबैक दिखाया जाता है। यहाँ पर रिशा भागते हुए हिरोतो के पास आती है और कहती है कि उसने फाइनली योशिकी को टर्न डाउन कर दिया, तो अब उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हिरोतो उसे गले लगाता है और कहता है कि ये पक्का थोड़ा डिफ़िकल्ट हुआ होगा, बट मुझे पता है तुमने ये सब कर दिया। इसके बाद उसके गले पर देखता है और कहता है कि योशिकी ने कुछ किया तो नहीं। इसके बाद रिशा कहती है कि नहीं, वो इतना बुरा नहीं है कि वो करेगा, वो काफ़ी अच्छा है। इसके बाद वापस योशिकी और हिरोतो पे आते हैं। हिरोतो को पता था कि योशिकी कुछ ऐसा करेगा ही नहीं जो कि रिशा को पसंद नहीं है, और किस करने की बात तो आ ही नहीं सकती बिकॉज रिशा सिर्फ हिरोतो को पसंद करती है। योशिकी को वो बस एक फ्रेंड की तरह मान सकती है, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं। योशिकी कहता है कि नहीं तुम गलत हो, मैंने उसे किस किया है, बट यहाँ पर हिरोतो हंसना स्टार्ट कर देता है और कहता है कि हो ही नहीं सकता। इसके बाद योशिकी की सच्चाई सामने आ जाती है। इसके बाद वो चला जाता है और ये कहते हुए कि तुम चिंता मत करो, मैं उसे तुमसे वापस ले ही लूँगा बिकॉज वो मेरी है। यहीं पर हिरोतो कहता है कि अगर तुम्हें इतना करेज होता तो तुम रिशा को पहले ही प्रपोज कर देते, मुझसे पहले, बिकॉज मुझसे ज़्यादा तो तुम उसके साथ रहते हो, पर तुमने ऐसा कभी नहीं किया। हिरोतो उसे एक शांत जगह पर ले जाता है जहाँ पर रिशा को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके बाद वो बताती है कि उसके होम टाउन में जब ऐसा सीन एरियो बनता था तो उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद था। यहाँ पर मैट पर बैठकर बाहर के नज़ारे देखना ये काफ़ी ज़्यादा पीसफुल है एंड इसकी वजह से मेरा दिमाग सही हो जाता है। यहीं पे हिरोतो उसे बताता है कि ये कैफ़े उसने सिर्फ रिशा के लिए ओपन किया है ताकि वो अपने होम टाउन का फील ले सके और उसे थोड़ा पीसफुल फील हो। उसके पीने के लिए यहाँ पे coffee and vanilla ice cream लाता है। यहीं पर रिशा कहती है कि ये, इसके बाद हिरोतो कहता है कि तुम्हें कुछ याद आया इस बात से। इसके बाद हमें थोड़ा बहुत पीछे का फ्लैशबैक देखते हैं। पहली बार ही कैफ़े में तब मिले थे, शाह हिरोतो के कैफ़े में coffee पीने गई थी। यहाँ पर जब वो coffee पीती है उसे पसंद नहीं है। इसके बाद हिरोतो उसे पहली बार नोटिस करता है। यहाँ पर वो रिशा को फिर से वही coffee and vanilla ice cream देता है और कहता है कि क्या तुम्हें coffee पसंद नहीं आई? तो कहती है कि नहीं। फिर वो कहता है कि हमने कोई मिस्टेक कर दी आपका ऑर्डर पूरा करने में, तो I am sorry. यहीं पर रिशा कहती है कि नहीं नहीं, उसे दरअसल coffee ये सब चीज़ें पसंद नहीं है, वो बस एक बार ट्राई करना चाहती थी पर उसे सच में पसंद नहीं है। इसके बाद हिरोतो उससे कहता है कि अगर तुम्हें बिटर चीज़ें पसंद नहीं है तो तुम्हें कोई स्वीट ही खाना चाहिए। एंड इसके बाद ऐसे इनकी पहली मीटिंग होती है। हिरोतो रिशा को थैंक यू बोलता है कि उसने दरअसल हिरोतो को पूरी तरीके से बदल दिया। पहले वो ऐसा था कि वो किसी को भी टाइम नहीं दे पाता था, पर रिशा उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनती जा रही है। इसके बाद रिशा कहती है कि वो भी हिरोतो को काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है और वो उसे कभी भी छोड़कर नहीं जाएगी, शायद लास्ट टाइम तक नहीं।
इसके बाद ये दोनों बाहर निकलते हैं। यहाँ पर हम अपने ड्रामा के थर्ड मेन लीड को देखते हैं, इसका नाम है अकुत्सु। इसके बाद अकुत्सु कहता है कि ओ देखो मिस्टर हीरो तो यहाँ पर हैं, हमारी कॉरपोरेशन के प्रेसिडेंट, वो भी एक लड़की के साथ, और प्रेसिडेंट कब से एक लड़की के लिए एक कैफ़े खोलने लगे। ये लड़की तुम्हारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना हीरो तो। इसके बाद वो रिशा को काफ़ी ध्यान से देखने लगता है। इसके बाद हीरो तो रिशा को उससे दूर करता है और कहता है कि अकुत्सु अपने काम से काम रखो और रिशा से तो बिल्कुल ही दूर रहना, मुझे तुम्हारी नज़रिए बिल्कुल पसंद नहीं है और तुम्हें मुझसे मतलब भी क्या है, और मुझे जो करना है वो तो मैं कर कर ही रहता हूँ, ये तो तुम्हें पता ही है कुत्सु। इसके बाद वो कहता है कि हीरो तो तुम कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिव नहीं हो रहे हो उस लड़की के लिए। तो वो कहता है कि हाँ वो हो रहा है। नेक्स्ट डे रिशा जा रही होती है, तभी हिरोतो का सेक्रेटरी उसे लेने के लिए आता है। यहाँ पर वो कहता है कि मिस रिशा आपको दरअसल मिस्टर हिरोतो ने बुलाया है। यहाँ पर वो कहती है कि आप कौन हैं, तभी वो कहता है कि मैं उनका सेक्रेटरी हूँ। इसके बाद रिशा उसने के लिए तैयार हो जाती है। यहीं पे हिरोतो के पास जब वो जाती है तो हिरोतो उससे एक पार्टी में चलने के लिए बोलता है। तभी रिशा कहती है कि वो ऐसे कपड़े नहीं पहने हैं कि वो पार्टी में जा सके। तभी हिरोतो कहता है चिंता मत करो, मैंने सारा इंतजाम कर रखा है। इसके बाद हिरोतो उसे एक रूम में ले जाता है जहाँ पर कई सारी ड्रेसेस, हील्स, मतलब उसके सारे मेकअप का सामान होता है। इसके बाद रिशा सारी ड्रेस पहन पहन कर दिखाती है, वो सभी में ब्यूटीफुल लग रही थी। तभी हिरोतो कहता है कि ये चूज़ करना हार्ड है बिकॉज तुम तो सभी में भी क्यूट लग रही हो। यहाँ पर जब रिशा रेड कलर की ड्रेस पहन कर आती है तो हिरोतो काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। यहाँ पर उसका सेक्रेटरी भी हिरोतो से कहता है कि ये मिस के ऊपर ज़्यादा अच्छी लग रही है तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना चाहिए। यहीं पर हिरोतो कहता है कि उसे यहाँ पर रिशा के साथ अकेले रहना है तो तुम जाओ। इसके बाद उसके सेक्रेटरी वहाँ से चला जाता है। यहीं पर हिरोतो रिशा से कहता है कि अपना एक क्यूट सा फेस मेरे सिवा किसी को मत दिखाना। इसके बाद वो कहता है कि ये ड्रेस तुम पे काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रही है। इसके बाद ये दोनों पार्टी में जाते हैं। सभी लोग हिरोतो को कंग्रेचुलेट करते हैं बिकॉज उसने एक न्यू कैफ़े जो खोला था, उसी की ओपनिंग सेरेमनी में हिरोतो और रिशा जाने वाले थे। इसके बाद हिरोतो रिशा को सभी से इंट्रोड्यूस करवाता है कि अभी वो कॉलेज गर्ल है बट वो उसकी गर्लफ्रेंड है और उसकी लाइफ भी। इसके बाद उसका हाथ दिखाता है कि उसने उसे रिंग भी पहना दी। इसके बाद सभी उन दोनों को कंग्रेचुलेट करते हैं कि उनकी जो लाइफ है वो काफ़ी अच्छी रहे। इसके बाद हीरो तो आगे जाता है, तभी रिशा कहती है कि मैं काफ़ी ज़्यादा डर रही हूँ, नर्वस भी हूँ बिकॉज इतने सारे लोगों के सामने आपने कमिट जो कर दिया। तभी यहाँ पर हीरो तो कहता है कि वो चाहता है कि सबको पता चले सिर्फ तुम मेरी गर्लफ्रेंड हो और वो नहीं चाहता कि कोई तुम पर आंख भी डाले। रिशा वहाँ पर घूम ही रही होती है, तभी उसकी हील में कुछ खराबी आ जाती है और वो ढंग से चल भी नहीं पाती। इसके बाद वो अपनी हील ठीक करने के लिए कमरे में एंटर कर जाती है। जहाँ पे कुछ पहले से ही था और वो कहता है कि तुम्हारी हील में क्या हुआ। इसके बाद वो रिशा की हील लेकर उसे ठीक कर देता है और कहता है कि चलो अब ये तुम्हारे लिए एकदम सही है। इसके बाद रिशा वहाँ से जाने लगती है, लेकिन अकत्सु उस कमरे का दरवाज़ा बंद कर देता है और कहता है कि मैं तुम्हें इतनी आसानी से कैसे जाने दूँ, बिकॉज़ तुम हीरोतो की वीकनेस जो बनती जा रही हो। इसके बाद उसे ज़बरदस्ती करने लगता है और कहता है कि वो उसे उसका पास्ट बताना चाहता है हिरोतो का, जो कि तुम जानना चाहोगी। रिशा कहती है कि प्लीज़ मुझे मत बताओ। वो जब वेट करेगी जब तक हिरोतो उसे खुद ना बता दे एंड उसे किसी अनजाने से ये सब नहीं जाना। इसके बाद फिर भी अकात्सु उसे जाने नहीं देता और उसे एक बार किस करता है। इसके बाद रिशा का रोना वहीं पर स्टार्ट हो जाता है और जब यहाँ पर हिरोतो को पता चलता है कि रिशा काफ़ी टाइम से आनी है, इसके बाद वो जल्दी से भागकर उस कमरे की तरफ जाता है। वो अकत्सु को रिशा से दूर करता है। यहाँ पर अकत्सु कहता है कि देखो अपनी गर्लफ्रेंड को, मेरे किस करने पर ही रोना स्टार्ट कर दिया। तभी यहाँ पर हिरोतो कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसे हाथ भी लगाने की। इसके बाद इन दोनों में छोटा सा झगड़ा स्टार्ट होता है। यहीं पर रिशा काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी। इसके बाद हिरोतो अपने सेक्रेटरी से बुलाकर कहता है कि अकत्सु को बाहर का रास्ता दिखा दो, बिकॉज वो यहाँ पर रहकर बवाल ही करेगा। इसके बाद उसका सेक्रेटरी अकत्सु को वहाँ से निकाल देता है। हिरोतो रिशा को कंसोल करता है कि कोई बात नहीं, मैं तो हूँ ना। इसके बाद रिशा हिरोतो के साथ रहकर उस मोमेंट को भूलना स्टार्ट करती है। यहाँ पर रिशा सोच रही थी कि ज़रूर हिरोतो से हेट करेगा, पर हिरोतो अपने आप पर ही शर्मिंदा होता है कि उसने रिशा को अकेले कैसे छोड़ा। इसके बाद रिशा से सॉरी बोलता है और गुस्सा होता भी रिशा कहती है कि बिल्कुल नहीं। इसके बाद हिरोतो उसे गले लगाता है और कहता है कि वो बस यही चाहता था। इसके बाद जब हिरोतो अपने सिक्योरिटी के साथ बाहर निकलता है तो कहता है कि अकत्सु की जो हरकतें हैं वो काफ़ी दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं, उस पर लगाम तो लगानी पड़ेगी। इसके बाद ये सब रिशा भी सुन रही होती है। आफ्टर दैट नेक्स्ट सीन में हम रिशा को देखते हैं जो कि बताती है कि एक हफ्ते से उसकी हिरोतो से बात भी नहीं हुई, क्या हिरोतो उस बात से अभी तक नाराज़ है। इसके बाद वो कहती है क्या वो उसे कॉल लगाए, बट नहीं, क्या पता वो बिजी हो, क्या पता उसने कोई और ढूंढ ली हो, नहीं नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता। इसके बाद हिरोतो को देखती है, उसके पास भाग कर जाना चाहती थी, बट हिरोतो यहाँ पे एक लड़की को गले लगा रहा होता है। इसके बाद वो उसे अपनी कार में बिठाकर वहाँ से ले जाता है। इसके बाद क्या रिशा का दिल चूर चूर हो जाता है, उसे लगता है शायद हिरोतो उसे चीट कर रहा है। क्या तो रास्ते में उसे अकुत्सु मिलता है जो कि उसे गिफ्ट प्रेजेंट करता है अपनी उस किस के लिए सॉरी बोलने के लिए। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि उसे नहीं चाहिए। तभी अकुत्सु कहता है तुम काफ़ी ज़्यादा कोल्ड हार्टेड हो, मैं इतने अच्छे से तुम्हें सॉरी बोल रहा हूँ पर तुम ले नहीं रही हो। और कहता है कि अच्छा तो तुम्हारा दिमाग है वो उस हिरोतो की वजह से ख़राब है। हाँ वो ऐसा ही है, दरअसल वो किसी को भी सीरियसली नहीं लेता एंड उसने आजकल कितनी ही लड़कियों से अफेयर रखा है बट ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। और तुम इतना ज़्यादा सीरियस मत लो, अगर हिरोतो तुम्हें छोड़ देगा तो मैं तो हूँ तुम्हारे लिए। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि बकवास करना बंद करो, उसे उसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं है तो तुम यहाँ से जाओ। इसके बाद अकत्सु को कॉल आता है कि हिरोतो ने कुछ कंपनी में बवाल किया है तो उसे चलना चाहिए। तभी यहाँ पर अकत्सु कहता है कि हिरोतो कंपनी में पहले ही सारे कदम उठा लेता है बिना मुझसे पूछे। दरअसल हम बता दें तो अकत्सु को और हिरोतो दरअसल एक ही कंपनी के लिए काम करते हैं, तो और अकत्सु दोनों ही उसके प्रेसिडेंट हैं। पता नहीं दो प्रेसिडेंट कैसे हो सकते हैं। इसके बाद जब रिशा अकेली खड़ी होती है तभी यहाँ पर हिरोतो आकर पीछे से उसे हक करता है और कहता है कि I am sorry कि मैंने तुम्हें टाइम नहीं दे पाया। उसके बाद रिशा कहती है कि कोई बात नहीं, पर वो उसे काफ़ी ज़्यादा मिस कर रही थी। तभी हिरोतो कहता है कि वो भी। इसके बाद वो कहता है कि अकत्सु ने तुमसे क्या कहा? तभी वो कहती है कि कुछ नहीं, वो तो बस बकवास करता है और आज भी बकवास ही कर रहा था, मैंने उसे कुछ भी नहीं कहा।
इसके बाद रिशा और हिरोतो एक साथ घर पर होते हैं। यहाँ पर रिशा उसी न्यूज़ को देख रही थी जिसमें हिरोतो उसी लेडी के साथ था। तभी हिरोतो से बताता है मिसअंडरस्टूड मत हो, दरअसल ये लेडी वही है इनके साथ मैंने अपनी कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, जिनको मैं आज एयरपोर्ट से पिक करने के लिए आया था। तभी वो हिरोतो से कहती है कि दरअसल उसने जब हिरोतो को उस लेडी के साथ देखा तो उसने काफ़ी अनईजी फील किया। तभी हिरोतो कहता है कि मैं आगे से ख्याल रखूँगा कि तुम्हें कभी भी जेलस टाइप फील ना हो। तभी कहती है कि वो जेलस नहीं थी, वो बस अनईजी फील कर रही थी। तभी वो कहता है कि वो भी जेलस ही हो गई। में हिरोतो अकत्सु को कॉल करता है। यहाँ पर अकत्सु से बताता है कि तुमने इस लेडी के साथ कंपनी में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, इसके बाद तुम्हें पता है कि मुझे कितना बड़ा नुकसान हुआ होगा, सो प्लीज़ उस लड़की को कंपनी में मिक्स मत करो, नहीं तो मैं भी अपनी ज़िंदगी में उसे मिक्स कर लूँगा। और हिरोतो कहता है कि तुमने उसे हाथ लगाने की कोशिश कैसे की, उसका बदला मैं तुमसे पूरी तरीके से जब तक नहीं लूँगा तब तक रुकूंगा भी नहीं। यहाँ पर अकत्सुको जब हिरोतो फ़ोन कट कर देता है तो अकत्सुको उसे कॉल लगाता है और कहता है कि उसे वही लड़की चाहिए रिशा, और जो उसे पसंद आ जाता है उसे वो पाकर ही रहता है। इसके बाद हम रिशा की बेस्ट फ्रेंड को देखते हैं जो कि उससे बात कर रही होती है, तभी उसे सामने से हिरोतो देखता है। क्या हिरोतो उसे उसका फ़ोन उठा कर देता है और जब वो हिरोतो को पहली टाइम देखती है तो उसके मन में बटरफ्लाईज घूमना स्टार्ट कर देती हैं। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। सो बाय बाय गाइस।